आपका दोस्त जीएम कुशवाहा, स्वागत है आपके अपने YouTube channel basic Shiksha best Shiksha में। जैसा कि आप लोग लगातार सुन ही रहे होंगे कि टैबलेट Basic Shiksha vibhag में वितरण होने वाले हैं। टैबलेट का वितरण होने का मात्र जो मकसद है वो डिजिटलीकरण है। इसमें सभी चीज़ें आपको डिजिटल रूप में दी जाएंगी। डिजिटल रूप से आपको सभी सूचनाएं विभाग तक पहुंचानी होंगी। उस, उस डिजिटलीकरण में आपकी अटेंडेंस भी जाएगी। उसके लिए सभी Teachers का डेटा फीड होना अति आवश्यक है। कुछ Teachers नई ज्वाइनिंग में आए हुए हैं, कुछ टीचर का प्रमोशन हुआ है, कुछ टीचर रिटायरमेंट हो गए हैं, कुछ की डेथ हो गई है। तो वो डेटा जैसे पहले फीड था उसी तरीके से फीड है, तो उसको अपडेट करने की आवश्यकता है। उसके लिए प्रेरणा पोर्टल पर सभी चीज़ें दर्ज की जाएंगी। दर्ज होने की जो प्रक्रिया है वो MDM पोर्टल के तहत की जा रही है। अब ये किस तरीके से की जाएगी उसको आपको स्टेप से समझना है। स्टेप बाय स्टेप यदि आप उसको अच्छे से समझ लेते हैं तो आप उसको फीड कर सकते हैं, उसको अपडेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए लिखा है as a tablet are scheduled to be the given in school for staff attendance. जो टेबलेट दी जाएंगी सभी स्कूलों को स्टाफ अटेंडेंस के लिए दी जाएंगी। It's important to have correct teachers post, posting data school wise. इसलिए सभी Teachers की जो पोस्टिंग डेटा है वो करेक्ट होना चाहिए school wise. Some teachers are retired, कुछ टीचर रिटायर्ड हो गए हैं, डेथ हो गई है, ट्रांसफर हो गए, न्यू ज्वाइंड हैं, तो their names need to be added या ओमिटेड ऑन दी प्रेरणा। इनको कैसे जोड़ना है, इनको कैसे हटाना है प्रेरणा पर, उसके लिए this exercise should run in parallel through MDM portal. ये सब चीज़ें MDM पोर्टल के तहत की जा रही हैं। मैनुअल इज अटैच्ड, इसका जो मैनुअल है, जो इसका, अ, एग्जाम्पल दिया गया है, ये देख लीजिए, अब पीडीएफ के रूप में दिया गया है। इसमें आपको समझना है कि किस तरीके से ऐड व रिमूव करना है। तो सबसे पहले आप ब्राउजर, यहाँ देखिए बड़ा बड़ा लिखा है, ब्राउजर में U P M D M dot in U R L search करें। जैसे आप सर्च करेंगे तो वेबसाइट आ जाएगी। वेबसाइट पर क्लिक करने पर कुछ इस तरीके से पूरा डैशबोर्ड शो करेगा, जहां पर यूजर नेम पासवर्ड दिया होगा। अब यहां पे लिखा है ब्लॉक नगर का लॉगिन आईडी एवं पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं। जो आपका न्याय पंचायत का लॉगिन आईडी होगा उसको डालकर आप इसको ओपन कर सकते हैं। जैसे ही आप ओपन करेंगे और ये लॉगिन आईडी पासवर्ड विभाग से प्रोवाइड की जाएगी। जैसे आप ओपन करेंगे तो इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने खुल के आ जाएगा। इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने होगा, पूरा खुला होगा। यहाँ पर आपको क्या जाना है, यहाँ पर आपको जाना है teacher data entry monitoring report. जो कॉलम होगा teacher data entry monitoring report, इस वाले ऑप्शन पे जाना है। जैसे आप यहाँ पे जाएंगे फिर आपके सामने एक नई विंडो खुल के इस तरीके से आ जाएगी। ये विंडो आपके सामने खुल के आ जाएगी जहाँ पर स्कूल टीचर डेटा एंट्री होगा। अब देख लीजिए यहाँ पर आगरा जो डिस्ट्रिक्ट है, आगरा डिस्ट्रिक्ट के बारे में दिखाया गया है एग्जाम्पल के तौर पर कि सबसे पहले आप जिला, सबसे पहले शहरी और ग्रामीण चुनेंगे, फिर जिला का चयन करेंगे, फिर ब्लॉक का चयन होगा, फिर ग्राम पंचायत का चयन होगा, फिर राजस्व गांव का चयन होगा, फिर विद्यालय का प्रकार, विद्यालय किस प्रकार प्राइमरी है, उच्च प्राइमरी है, उसका चयन होगा, फिर विद्यालय का नाम। जैसे आप यहाँ पर खोजे बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके school की जो वास्तविक सिचुएशन होगी कि वर्तमान नामांकन कितना है, छात्र कितने हैं, छात्राएं कितने हैं, वो सब आ जाएंगे। वहाँ पर अपडेट का ऑप्शन भी होगा, आप अपडेट भी कर सकते हैं। फिर शिक्षक शिक्षिका का विवरण आप यहाँ पर अगर फीड नहीं है कि प्रधानाध्यापक कौन है, सहायक अध्यापक कौन है या अध्यापक, शिक्षा मित्र, अनुदेशक, आप उनका विवरण यहाँ से फीड कर सकते हैं, उनकी संख्या यहाँ से फीड कर सकते हैं। अब जब ये चीज़ें हो जाएंगी उसके बाद में आप ये नीचे देखिए कि आपके विद्यालय का विवरण नीचे दिया भी रहेगा। मतलब कहने का मतलब है अगर आपको किसी भी टीचर के विषय में कोई भी अपडेट करना है तो ये नीचे जो ग्रीन पट्टी दी है यहाँ पर देख लीजिए, तीन Teachers की डिटेल दी हुई हैं, तीन Teachers की डिटेल यहाँ पर दी गई हैं और उनके जो मोबाइल नंबर हैं, उनकी जो स्थिति है, उनका जो संशोधन है, सभी कॉलम यहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए कोई टीचर एक्टिवेट है, डीएक्टिवेट हो गया, ट्रांसफ़र हो गया, डेथ हो गया, रिटायर हो गया, सस्पेंड हो गया। तो यहाँ से आप कॉलम में चेंज करके इसको एग्जैक्ट सिचुएशन में बदल सकते हैं। जैसे आप कॉलम में चेंज करेंगे तो ये प्रेरणा पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा। ये सब करना है आपको MDM पोर्टल पर। जैसे आप MDM पोर्टल पर अपडेट करते हैं वो प्रेरणा पोर्टल पर अपडेट हो जाएगा। आपको जैसे यहाँ पर यदि उपरोक्त दिए गए अध्यापकों के अतिरिक्त अध्यापकों की संख्या जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ क्लिक करें। यदि आप किसी टीचर को यहाँ से जोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के उपरांत टीचर इस तरीके से जोड़ सकते हैं। इस तरीके से आपके पास कॉलम आ जाएंगे कि टीचर नेम हो जाएगा, फादर नेम आ जाएगा, H R M S code हो जाएगा, फिर जेंडर क्या है, post, school date joining, posting date, date of birth, Aadhaar number, mobile number और ईमेल आईडी, फ़ोटो, इस तरीके से आ जाएंगी। इसको आप सेव करवा दीजिए, आपकी Teachers की जो संख्या होगी बढ़ जाएगी, Teachers यहाँ पर ऐड हो जाएंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ से Teachers को ऐड कर सकते हैं और इस वाले ऑप्शन से टीचर की स्थिति को बदल सकते हैं, एक्टिव एक्टिवेट कर सकते हैं, डीएक्टिवेट कर सकते हैं, ट्रांसफ़र कर सकते हैं, डेथ कर सकते हैं, रिटायरमेंट, सस्पेंड। तो इस तरीके से आपको करना होगा।
तो ये ये चीज़ें जल्द ही जैसे टैबलेट आपको दिया जाएगा वैसे आपको सारी चीज़ें अपडेट कर लेना है, क्योंकि नई शिक्षा नीति के तहत नई नए सत्र में ये सब चीज़ें लागू होना अनिवार्य है। तो बने रहें हमारे साथ, हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लें, फॉरवर्ड कर दें, शेयर कर दें, जिससे सबको जानकारी ससमय पहुंच जाए। धन्यवाद।